हेलो एवरीवन, मैं Monika poonia स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरी यूट्यूब चैनल पे। तो टाइटल से आज आपने देख ही लिया है, जो वोकैब को याद करने का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है वो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। कैसे मैंने अपनी वोकेबलरी याद की थी, क्योंकि मेरे पास इतने मैसेजेस आते हैं, मैम हमें सिनोनियम्स याद नहीं होते, हमें एंटोनियम याद नहीं होते, मैं हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से हूँ मुझे वोकैब याद नहीं होती, मैं इंग्लिश मीडियम से हूँ मुझे फिर भी नहीं होती, मेरे से वोकैब रटी नहीं जाती है, मेरे को याद नहीं होती। तो आज सारी चीज़ों का सोल्यूशन आज मैं आपको दूंगी। अगर आपने ये चीज़ें अप्लाई कर ली अपनी जो भी रूटीन है उसके अंदर, आपने इन चीज़ों को अच्छे से कर लिया, तो मैं आपको गारंटी दे सकती हूँ कि वोकैब के अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बहुत ही सॉलिड आपकी एक वोकेबलरी हो जाएगी। और ये मैं इतनी अश्योरिटी के साथ कैसे बोल रही हूँ, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी भी बताया कि वोकेबलरी के ऊपर मेरी बहुत अच्छी एक कमांड है। मैं मेरे को बहुत अच्छी वोकेबलरी याद हो गई थी। मैंने अपनी लगभग चार से पाँच हज़ार की समथिंग वोकेबलरी याद कर ली थी, या अपनी एक वोकेबलरी बिल्ड कर ली थी। तो उसके पीछे जो स्टार्टिंग थी वो कैसे हुई थी, मैंने कैसे याद किया था, उन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे हम। सबसे पहले हम देखो दो चीज़ें डिस्कशन कर लेते हैं। एक तो ये होता है कि आपको वोकेबलरी को याद करना है, एक तो होता है रिपीटेशन मेथड से, जिसमें आपको रटना होता है, बार बार याद करते रहो, बार बार रिवाइज करते रहो, आपको याद हो जाएगी। जो मैंने ब्लैक बुक को कैसे पढ़ना है उस बुक के अंदर आपको बताया था। दूसरी जो चीज़ होती है वो होती है या तो आप उसको नेमोनिक्स के हेल्प से याद करो या आप रूट वर्ड की हेल्प से याद करो। अगर रूट वर्ड की हेल्प से याद करते हैं तो सिमिलर उसके अंदर भी आपको रूट्स के वर्ड्स याद करने होते हैं, मीनिंग याद करने होते हैं, तो वो भी प्रोसेस बहुत सारे बच्चों के लिए टायरिंग हो जाता है या उनको याद नहीं हो पाता है। तो जो फाइनल एक सोल्यूशन बचता है वो बचता है नेमोनिक्स के थ्रू। लिंक बना बना के आप अपने वर्ड्स को याद करो। जैसे कि हमने एक वर्ड उठाया, सिंपल सा यही उठा लेते हैं अपने चैनल का नाम डिलीजेंट। डिलीजेंट को अब याद करने के लिए क्या करोगे आप, कोई एक लिंक बनाओगे, कोई एक ट्रिक बनाओगे, कोई कुछ बनाओगे जिसके थ्रू आप याद कर सकते हो। हमने लिंक बनाया कि दिल्ली के जेंट मेहनती होते हैं या डिलीजेंट होते हैं। दिल्ली के जेंट डिलीजेंट होते हैं, इसका प्रूफ तो आप इसी चीज़ से देख सकते हो। मेट्रो सिटी है, इतनी भीड़ है, इतना आप कह सकते हो वहाँ पे महंगाई है, तो उन चीज़ों को करने के लिए मेहनती तो आपको होना पड़ेगा। और यही इसका मतलब है कि दिल्ली के जेंट मेहनती होते हैं, डिलीजेंट का मतलब मेहनती है। तो ऐसे जो लिंक्स है ना, ये बनाने पड़ेंगे आपको। अब फिर आप बोलोगे लिंक बनाना तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, आपने कैसे किया? तो जो ये लिंक बनाने का काम है ये मेरे लिए किसी और ने कर दिया, आपके लिए किसी और ने कर दिया। हाँ, मैं आपको सिंप्लीफाई करती हूँ चीज़ें। आप लोगों को पता है कि मैंने क्रिस्टोफर सर से अपनी जो कोचिंग थी इंग्लिश के लिए वो की थी, तो वहाँ पे सर हमें ऐसी सीट्स प्रोवाइड करवाते थे। मैं आपको दिखाती हूँ, ये वाली सीट तो बहुत अच्छी कंडीशन में है मेरी, इससे बहुत गंदी गंदी कंडीशन में मेरी तीन चार सर से, <laughs> सॉरी सर अगर आपके पास ये वीडियो पहुंचे तो मैंने दो दो पेजेस ले लिए थे, मतलब एक ही जो सेम सीट है उसका एक पेज और ले आते थे हम, सर डिस्ट्रीब्यूट करवाते थे क्लास में। तो जो मेरी एक वाली कॉपी है पुराने वाली है, वो मैं लाइब्रेरी में रखी हुई थी, तो एक फ्रेंड ने ले ली वो वाली, और वो बहुत ही पुरानी गंदी हालत में हो गई थी। ये अभी भी थोड़ी ठीक ठाक है, इसको मैंने उससे कम पढ़ा है। तो इस के अंदर क्या कर रखा है सर ने, ऐसे अपने एक सेशंस बना रखे हैं और हर सेशन के अंदर उन्होंने बीस वर्ड याद करवा रखे हैं। ये वो हमें क्लास के अंदर भी करवाते थे। अभी फिर इन वर्ड्स की जो ये सीट्स हैं इनको कंपाइल करके सर ने इस बुक के अंदर बना दिया है। Bmw बहुत ही फेमस बुक है, आप लोगों को भी ऑलरेडी पता होगा। अगर किसी को नहीं पता है याद करने का मेथड कैसे है क्या है, मैं आज बता रही थी तो मैंने आपको रिकमेंड कर दिया। ये जस्ट मैंने अभी ली है, दिल्ली से आते हुए लेके आई थी मैं इस बुक को। लेटेस्ट एडिशन है ये, बिल्कुल अभी उन्होंने लॉन्च किया है ये वाला एडिशन, मार्केट के अंदर आपको अवेलेबल मिलेगा। तो अब इस बुक की खासियत बताती हूँ आपको, या इन चीज़ों की खासियत बताती हूँ। देखो, अगर एक एक वर्ड का हम लिंक खुद से बनाने लग जाएंगे तो हमारे लिए बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो जाएगा, बहुत टाइम चला जाएगा। लेकिन हमारे लिए ऑलरेडी एक बेस्ट लेवल के ऊपर अगर ये लिंक बने हुए मिल जाते हैं तो बहुत चीज़ें सॉर्टेड नहीं हो जाएंगी, बहुत ईजी हो जाएंगी हमारे लिए। सिंपली बस जाके हमें उनको याद ही तो करना है या देखना है, याद कुछ नहीं करना। मैं आपको सच बता रही हूँ कि सिर्फ आप उनको पढ़ोगे ना तो एक तो आपको हंसी भी आएगी, कुछ कुछ जो लिंक है वो ऐसे बनाए हुए हैं और बहुत आपको पढ़ने मात्र से याद हो जाएंगे। आपको लगभग मेरे को तीस मिनट लगती थी बीस वर्ड को याद करने में, लिंक भी याद कर लिया, मीनिंग भी याद कर लिया, सब याद हो जाता था इतनी देर में, क्योंकि लिंक इतने सिंप्लीफाई वे में बना रखे हैं। उसके साथ साथ जो एक बहुत मेन चीज़ है वो ये है कि जब मैंने ये एक हज़ार की वोकेबलरी याद कर ली और मैं मॉक लगाती थी तो वही क्वेश्चंस मॉक में रिपीट होते थे। तो फिर मैंने एक दिन बैठ के उन चीज़ों को एनालाइज किया, मैंने जो प्रीवियस ईयर का कंपाइलेशन है सिनोनियम एंटोनियम का वो उठाया और सर की ये वाली बुक भी उठाई, तो मुझे पता लगा कि जो भी Ssc के मोस्ट रिपीटेड या मोस्ट फेवरेट टाइप के वर्ड्स बोल सकते हो आप, वो हैं उन्हीं की सर ने ये लिंक के थ्रू बना के दे रखी है आपको, जो वन हंड्रेड, वन थाउजेंड वर्ड की आपका एक कंपाइलेशन है। तो इससे क्या होगा कि जो वोकेबलरी आपने याद की वो आपके एग्जाम के अंदर भी रिपीट होगी, वो प्रीवियस ईयर वोकेबलरी के ही सर ने लिंक बना रखे हैं। तो आपका तो बहुत ही मैटर सॉर्टेड हो गया। एंटोनियम भी उसी से याद हो जाएगा क्योंकि मन, मतलब पता लग गया, सिनोनियम भी उसी से याद हो जाएगा। वोकेबलरी के ऊपर एक अच्छी होल्ड होगी तो आपका क्लोज टेस्ट भी अच्छे से सोल्व होने लग जाएगा, आपकी बाकी जो भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाला सेक्शन है उसके अंदर भी आपको हेल्प हो जाएगी। तो निमोनिक्स के थ्रू ये जो सर की बुक है इसकी हेल्प से आप अपनी वो कर लेते हो। थोड़ा सा मैं और इस बुक के बारे में डिटेल में बता देती हूँ, इसके अंदर दिया क्या क्या हुआ है। हमारी भी जो थी ये प्रैक्टिस सेट्स हमें इस फॉर्म में दिए जाते थे, इस बुक के अंदर प्रैक्टिस की फॉर्म में ये वाली सीट्स भी दी हुई है। सर ने बहुत सारा मटेरियल देते थे सर।
ये देखो मैंने लिख लिख के प्रॉपर याद कर रखा है। वोकैब को तो याद करने का मेरे को वहम चढ़ गया था, बिल्कुल ऐसे बोल सकते हो आप। तो इस बुक की बात करते हैं, इस बुक के अंदर क्या क्या दिया हुआ है। इस बुक के अंदर जो पहली चीज़ दी हुई है वो सिनोनियम, एंटोनियम और स्पेलिंग्स, जो आपके रीसेंट एग्जाम्स के अंदर रिपीट हुई है। Cpo, CGL और CHSL वगैरह में आपकी जो रिपीट हुई हैं 20, 21 और 22 की, वो सारे कंपाइल करके दे रखे हैं 5 से 38 पेज के अंदर आपके। तो अगर जैसे किसी का अभी रिसेंट में कोई एग्जाम है तो उसको जल्दी जल्दी में थोड़ा सा देखना है, तो आप अगर ये ये वर्ड भी याद कर लेते हो तो भी आपका बहुत अच्छे से काम चल जाएगा। इसके अंदर सिनोनियम, एंटोनियम, जो आपकी स्पेलिंग एरर्स हैं और होमोफोन्स, होमोफोन्स भी सर ने इसके अंदर ऐड किए हैं, जो CGL का अपना टीयर 2 बोल सकते हो या जो मेंस होने वाला है उसके अंदर स्पेशली ये ऐड होने वाले हैं। तो ये भी न्यू चीज़ है जो सर ने ऐड कर दी है। इसके बाद उसके अंदर एक हज़ार वर्ड आपको निमोनिक्स की हेल्प से दे रखे हैं, फिर सिनोनियम एंटोनियम्स के जो प्रैक्टिस सेट्स हैं आपको वो दे रखे हैं। इसके क्रिस्टोफर सर की बुक्स का ये तो बहुत ही एक ऐसा चीज़ होती है कि सर की बुक्स के अंदर इतनी बार प्रैक्टिस के लिए चीज़ें दी हुई होती हैं कि अगर आप सर की बुक बुक को भी अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे ना तो आपकी चीज़ें इंग्लिश के अंदर बहुत अच्छे से सॉर्ट हो जाएंगी। उसके बाद इसमें Cds और Nda के भी दिए हुए हैं, अगर आप उन चीज़ों के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हो तो वहाँ के लिए भी आप कर सकते हो। उसके बाद Ssc के सारे प्रीवियस ईयर के जो भी सिनोनियम्स और एंटोनियम्स हैं उनका कंपाइलेशन भी आपको अलग से भी प्रोवाइड करवा रखा है, जिससे आपको क्या होगा कि अगर आपको लग रहा है कि सिनोनियम एंटोनियम मेरे प्रीवियस ईयर वाले नहीं कवर हो पाए, और फिर दूसरी बात कि आपको प्रीवियस ईयर के लिए कोई अलग से बुक नहीं खरीदनी पड़ेगी वोकेबलरी के लिए स्पेशली, आप ये वाली बुक लोगे तो आपका काम बन जाएगा इसी से। स्पेलिंग्स एरर दे रखी है, उसके बाद कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड और होमोफोन, सारी चीज़ें इसके अंदर बहुत डिटेल में एक्सप्लेन की है। मैं इसका फोटो भी साइड में आपको ऐड कर दूंगी जिससे आपको क्लियर हो जाए। और नेमोनिक्स वाला जो फोटो है जिस के थ्रू आप देख सकते हो कि कैसे सर ने निमोनिक्स के थ्रू से याद करवा रखी है, वो भी ऐड कर दूँ। तो मेरी तरफ से रिकमेंडेड बुक है ये वाली, मैंने खुद पढ़ी है, आप लोग भी पढ़ सकते हो। इसका एक रेड कलर वाला वर्जन भी था, वो इसका पुराना वर्जन है, ये न्यू वाली बुक जो लॉन्च हुई है वो वाली बुक है। अगर आप इसको परचेज करना चाहते हो तो इसका जो बाइंग लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा। अगर आप ऐसे एक बार आपको याद करना है निमोनिक्स के थ्रू, आपको उसके बाद निमोनिक वर्ड सब कुछ इसका मीनिंग अपने आप याद रह जाएगा। अगर आप ऐसे करके अपनी वोकेबलरी को याद करते हो, इस बुक को अच्छे से यूज़ करते हो, निमोनिक्स की हेल्प से अपनी वोकेबलरी को याद कर लेते हो, तो उसके बाद कभी भी आपको वोकैब को याद करने में दोबारा दिक्कत नहीं आएगी। क्योंकि अब मेरी इतनी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग हो चुकी है कि बहुत बार मुझे अब निमोनिक्स की हेल्प लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, मेरे को वैसे ही वर्ड्स याद हो जाते हैं आराम से। एक बार जब वो स्टार्टिंग में थोड़ी सी दिक्कत आती है बिल्कुल भी याद करने में, तो उस टाइम पे आपके लिए बहुत इफेक्टिव रहने वाली है ये वाली बुक। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी है, मेरा मेथड अच्छा लगा है वोकेबलरी को पढ़ने का, तो आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।